गुड इवनिंग, आप सभी का स्वागत है हमारे नई वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आप सभी को असाइनमेंट के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। जैसा आप सबको सभी को पता होगा कि आप सभी को जो इग्नू के एग्ज़ाम हैं, सभी के लगभग एग्ज़ाम आज समाप्त हो चुके हैं और आज इग्नू का बिल्कुल लास्ट एग्ज़ाम था। तो एग्ज़ाम तो आप सभी के समाप्त हो चुके हैं, रिजल्ट के बारे में नहीं बल्कि इस वीडियो में आपको असाइनमेंट के बारे में बताऊँगा। आप सबने अपने असाइनमेंट बना करके मार्च में, अप्रैल में या मई के महीने में जमा किया होगा। तो आप सभी का जो असाइनमेंट है वो अपडेट हो रहा है या नहीं हो रहा है, या आपको असाइनमेंट कैसे चेक करना कि आपका असाइनमेंट अपडेट हुआ है नहीं हुआ है, इसी के बारे में आप सबको सारी इन्फॉर्मेशन। देखो, असाइनमेंट चेक करने के लिए ना सबसे पहले आप सभी को ना मैं एक वेबसाइट का लिंक दे दूंगा, उस वेबसाइट पर आपको जाना पड़ेगा। ठीक है, सबसे पहले आपको क्या टाइप करना पड़ेगा मैं बता देता हूं, मैं वेबसाइट ही खोल के दिखाता हूं। ठीक है, मैं लिंक दे दूंगा, वहां से जा करके आप सभी लोग भी अपने असाइनमेंट को चेक कर सकते हो। ठीक है, चलिए मैं चेक करके एक बताता हूं। ठीक है, आप सभी को आपने अगर जुला जून 2023 एग्ज़ाम के लिए अगर आपने अपने असाइनमेंट जमा किए होंगे, चाहे फर्स्ट ईयर के हैं, चाहे सेकेंड ईयर के हैं, या आपका असाइनमेंट थर्ड ईयर का रहा होगा, आप सभी ने अपना असाइनमेंट कब जमा किया होगा? अगर मैं बताऊं तो कई सारे बच्चों ने मार्च में, अप्रैल में या मई के महीने में, इसी महीने में आप सबने जमा किया होगा। आप सबने असाइनमेंट तो जमा कर दिया, लेकिन आप सभी का जो असाइनमेंट है वो अपडेट हुआ है या नहीं हुआ, यहाँ पर आपको आपके चेक करना पड़ेगा। इसका मैं लिंक नीचे दे दूंगा, वहाँ से जा करके सीधा चेक कर लेना। जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर आएगा। यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले आप सभी को ना इनरोलमेंट नंबर आपको यहाँ पर फिल करना पड़ेगा। आपका जो इनरोलमेंट नंबर है इसको यहाँ पर सबसे पहले आप अपना इनरोलमेंट नंबर डालिएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिएगा क्या लिखा है, प्रोग्राम कोड, यानी आपका प्रोग्राम कोड कौन सा। जैसे यहाँ पर सर्च करोगे तो बहुत सारा प्रोग्राम कोड है। जैसे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर जैसे आप आओगे ना, जैसे यहाँ पर बीएजी का है, ठीक है, उसी प्रकार से बहुत सारा जैसे बीए ऑनर्स वाली डिग्रियों का है और बहुत सारा यहाँ पर प्रोग्राम कोड है। जो भी आपका प्रोग्राम कोड होगा, चाहे बीएजी है, बीकॉम जी है, बीएससी जी है या एमए की कोई कोर्स है यहाँ पर, तो सबसे पहले आप यहाँ पर अपना इनरोलमेंट नंबर लिखिए, फिर प्रोग्राम कोड लिखिए और फिर आपको यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपको इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देगा। Assignment अपडेट हुआ होगा तो इस प्रकार से आपका यहाँ पर इनरोलमेंट नंबर, यहाँ पर आपका कौन सा प्रोग्राम कोड, देखो ये बीए पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स के स्टूडेंट हैं और इनको देखो इन्होंने फर्स्ट ईयर के अपने असाइनमेंट जमा किए थे, ठीक है। और जून 2023 एग्जाम के लिए देखो ये सेशन लिखा ना, जून 2023 सेशन के लिए इन्होंने अपना असाइनमेंट जमा किया था। और इनका जो असाइनमेंट है देखो सारा असाइनमेंट एक बार में अपडेट नहीं होता है। अगर मैं इनके असाइनमेंट की बात करूं तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इनका असाइनमेंट जून के महीने भी, बल्कि 21 मई, 24 जून को, 2 जून को और 23 जून को, और इनका जो लास्ट असाइनमेंट अगर आप देखोगे बी ई वी एन कब अपडेट हुआ है, 5 जुलाई को अपडेट किया गया, अभी जल्दी। और इन्होंने अगर मैं बताऊं तो इन्होंने जून 2023 में अपने फर्स्ट ईयर के एग्जाम दिए हैं और इन्होंने जो अपना असाइनमेंट है इसको अप्रैल में जमा करवाया था, ठीक है। अप्रैल के मही, अप्रैल 2023 में इनका असाइनमेंट जमा हुआ था और इनके असाइनमेंट देखो, इनका असाइनमेंट धीरे धीरे अपडेट हो रहा है। तो आप सभी ने भी अगर अपने असाइनमेंट जमा किए थे तो जा कर के आप सीधा चेक कर सकते हैं कि आपका असाइनमेंट जमा हुआ है या नहीं जमा हुआ। देखो, अगर आपके असाइनमेंट जमा नहीं हुआ होगा तो यहाँ पर नोट फाउंड लिख करके आएगा। क्या लिख करके आएगा? इनरोलमेंट नंबर नॉट फाउंड लिख करके आएगा। तो आपको डरने या घबराने की जरूरत नहीं है। अगर अभी तक भी अगर आपका असाइनमेंट अपडेट नहीं है तो आपको वेट करना है। कब तक वेट करना मैं बता देता हूं, सितंबर तक वेट करना है, ठीक है। अगस्त सितंबर तक आप सभी के जो असाइनमेंट है उनको अपडेट कर दिया जाएगा। अभी बहुत ही कम स्टूडेंट का अपडेट किया गया है, लेकिन अगर आपने भी असाइनमेंट जमा किया तो एक बार जरूर जाकर के चेक कर लेना। अगर वहां पर नोट फाउंड आ रहा है या अभी तक आपका अपडेट नहीं है तो आपको चिंता करने की या घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है और आपका जो असाइनमेंट है बहुत जल्द अपडेट कर दिया जाएगा, आपने जो भी जमा किया होगा, ठीक है। तो ऐसे जाकर के आप सभी लोग अपने असाइनमेंट को चेक कर सकते हैं कि आपका असाइनमेंट अपडेट हुआ है या नहीं हुआ। और असाइनमेंट क्या है तो यहाँ तो स्टेटस दिखता है, देखो यहाँ पर क्या लिखा है, received to be receive to be processed. देखो जब यहाँ पर इन प्रोसेस या check grade card status for detail आएगा तब आप सब लोग अपने असाइनमेंट के जो मार्क्स होंगे उनको ग्रेड कार्ड में चेक करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ से आपका असाइनमेंट अपडेट हुआ है या नहीं हुआ वो चेक कर सकते हैं। लेकिन आपको असाइनमेंट में कितना मार्क्स मिला है या कितना नंबर मिला है यहाँ पर आपको आकर के उसको चेक करना पड़ेगा। यहाँ पर आपको अपना सबसे पहले आपको इनरोलमेंट नंबर, यहाँ पर ग्रेड कार्ड में सबसे पहले आपको सबसे पहले यहाँ आपको आपका जो सबसे पहले जैसे यहाँ पर आ गया ना तो आपको क्या डालना पड़ेगा, जैसे साथ में बताऊं, जैसे जो बी ए जी हैं, बी कॉम जी हैं और बी एस सी जी और जो भी बी ए ऑनर्स के स्टूडेंट वो सी बी सी एस पैटर्न को सेलेक्ट करेंगे। और जो एम ए के स्टूडेंट है, कोई भी आपकी अगर मास्टर डिग्री है तो आप इसके सेलेक्ट करेंगे। अगर आप एम सी ए है, बी सी ए है या यहाँ पर जो प्रोग्राम है अगर तो यहाँ पर सेलेक्ट, जैसे खास तौर से जितने भी बी ए जी के स्टूडेंट हैं या B A G, B com G, B S C या बी ए ऑनर्स के स्टूडेंट है, सभी लोग सी बी सी एस को सेलेक्ट करेंगे। जैसे यहाँ पर मैंने C B C S select किया, उसके बाद C B C S select होने के बाद आप सभी को यहाँ पर अपना इनरोल नंबर लिखना पड़ेगा और फिर यहाँ पर आपका प्रोग्राम कोड कौन सा है इसको लिखने के बाद अगर आप सर्च पर करेंगे तो अगर आपका असाइनमेंट के मार्क्स अपडेट हुए होंगे तो आपका असाइनमेंट का जो मार्क्स है आपको ग्रेड कार्ड में शो करेगा। यहाँ से जाकर के आप अपने असाइनमेंट के मार्क्स को भी चेक कर सकते हैं। मैं इसका भी लिंक देखो, जब आपका ना, जब भी मैंने आपको देखा था जो स्टेटस दिखा था, जब स्टेटस में आपको आपका वहां पर चेक ग्रेड का स्टेटस फॉर डिटेल या रिसीव इन प्रोसेस लिख करके आता है तो एक से दो हफ्ते के बाद आपका जो असाइनमेंट का मार्क्स होगा ग्रेड कार्ड में शो होने लगेगा। तो ग्रेड कार्ड में जो जब मार्क्स आता है थोड़ा टाइम लगता है, पंद्रह से बीस दिन लग सकता है, लेकिन आपका जो किस असाइनमेंट में कितना नंबर मिला है ये आपको कहां से पता चलेगा, इस ग्रेड कार्ड में। ग्रेड कार्ड में जाने के बाद आपको नंबर पता चल जाएगा, ठीक है। और बाकी ग्रेड कार्ड में जब आप सभी के मार्क्स आएंगे तब भी मैं बता दूंगा कि ग्रेड कार्ड में आप सभी लोग जाकर के चेक कर सकते हैं। इस वीडियो में आपको यही बता रहा था कि आप सभी लोग अपने जून 2022 के लिए आप सभी ने जो अपना असाइनमेंट जमा करवाया है उसका अब असाइनमेंट अपडेट होना स्टार्ट हो गया, तो आप सभी लोग जाकर के अपने असाइनमेंट को चेक कर सकते हैं कि आपका असाइनमेंट अपडेट हुआ है या नहीं अपडेट हुआ है। ग्रेड कार्ड में जब आपका मार्क्स दिखेगा वो भी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। और आप सभी ने आप जो आप सभी का जो एग्जाम है जून 2022 सॉरी जून, जून 2023 का जो एग्जाम समाप्त हुआ है, आज ही लास्ट एग्जाम था, आज की डेट है 7 जुलाई, तो 7 जुलाई के आप सभी के जो एग्जाम है समाप्त हो चुके हैं। आप सभी का रिजल्ट कब आएगा, रिजल्ट को लेकर के भी मैं एक वीडियो लेकर के आने वाला हूं, इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। रिजल्ट के रिलेटेड जो वीडियो है कल आपको सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको जरूर बता दूंगा, रिजल्ट कब आ रहा है, कब आएगा या आपका रिजल्ट कब तक डिक्लेयर हो सकता है, इसके बारे में जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।